तो वेलकम टू माय चैनल. तो इस वाले वीडियो के अंदर हम लोग देखने वाले हैं कैसे सिलेक्टर JavaScript के अंदर काम करता है। तो इससे पहले वाले वीडियो के अंदर हमने फंडामेंटल पार्ट को बहुत अच्छी तरह देखा था, कैसे काम करता है, कैसे सिंटैक्स काम करता है, कैसे फंक्शन काम करता है, एंड बहुत कुछ हमने एक्सप्लोर किया था। तो वो वीडियो आप देख सकते हो ऊपर आई बटन के अंदर क्लिक करके, ठीक है। नहीं तो आप सिंपली प्लेलिस्ट के अंदर जाके भी देख सकते हो। तो आज का ये वीडियो होगा सिलेक्टर के ऊपर, जो सिलेक्टर मेनली JavaScript के अंदर बहुत बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। एंड मैं आपको दिखा दूंगा। एंड ये हमारे पास एक सिंपल सा एक टेम्पलेट है जिसको मैंने कहीं से उठाया था। इस टेम्पलेट की मदद से बहुत अच्छी तरह आप समझ जाओगे कैसे काम करता है सिलेक्टर। तो मैंने सिंपली इधर स्क्रिप्ट को लगा दिया। अगर आपको क्या नहीं पता ये स्क्रिप्ट कैसे काम करता है, ये डिव कैसे काम करता है, ये जो कुछ भी कैसे आईडी काम करता है, ये अगर पता नहीं है तो आप सिंपली जाके प्रीवियस वीडियो को देख सकते हो। तो अभी के लिए हमारे पास स्क्रिप्ट के अंदर कुछ भी नहीं है। हम लोग सिंपली सबसे पहले कंसोल लॉग हम लोग देख लेते हैं ये हमारा काम कर रहा है। हाँ, सिलेक्टर हमारा प्रिंट हो रहा है, मतलब अच्छी तरीके से हमारा JavaScript फ्रंट एंड के साथ जो हमारा एचटीएमएल का फाइल है उसके साथ लिंक हो चुका है, ठीक है। अभी हम लोग क्या करेंगे, सिंपली जो हमारा ग्रैंड पेरेंट है, हमारे पास एक ग्रैंड पेरेंट है, मैं सिंपली इस आईडी को हटा देता हूँ अभी के लिए, एंड इस आईडी को भी मैं हटा देता हूँ। ओके, हमारे पास अभी है हमारा एक ग्रैंड डिव, ठीक है, जिसका नेम मैंने ग्रैंड डिव दिया हुआ है, एंड उसके अंदर हमारा है पेरेंट दो, ठीक है, दो parent div. Okay, and parent div के अंदर हमारा है पेरेंट डिव वन के अंदर हमारा है दो चाइल्ड, जो हमारा ब्लू कलर से रिप्रेजेंट हो रहा है, ठीक है। एंड पेरेंट टू के अंदर भी है दो चाइल्ड, जो हमारा ब्लू कलर से रिप्रेजेंट हो रहा है, ठीक है। तो अभी हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे कि सिलेक्ट करने वाले हैं यूजिंग आईडी। तो इसके लिए मुझे एक आईडी देना होगा। तो मैं सबसे पहले ग्रैंड पेरेंट के अंदर एक आईडी दे देता हूँ, ID is equal to G I D, okay, and const grand parent is equal to document dot. तो अभी ये डॉक्यूमेंट क्या है, तो डॉक्यूमेंट कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। हमारे सबसे ऊपर रहता है हमारा H T M L, H T M L के अंदर हमारा header and body, and body के अंदर हमारा जो कुछ भी डिव जो कुछ भी है वो हमारा बॉडी के अंदर आएगा। एंड तो हेडर के अंदर आएगा हमारा टाइटल, मेटा लिंक, एंड जो कुछ भी लिंक हम लोगों को करना है, सी एस एस जो कुछ भी है वो हमारा हेडर के अंदर आएगा। ये एक्चुअली हमारा डॉक्यूमेंट होता है, जो टोटल हम इसको डॉक्यूमेंट बोलते हैं। तो इस डॉक्यूमेंट के अंदर हम लोग ढूंढने वाले हैं गेट एलिमेंट, एक एलिमेंट को ढूँढने वाला है यूजिंग आईडी। ओके, तो उसके लिए मैं ढूँढने वाला हूँ जी आई डी को, ठीक है। तो, तो हमने इस डॉक्यूमेंट के अंदर से हमारे जो एक डिव है उसका जो आईडी है उसको हम लोग ढूंढ रहे हैं using get element by ID. ये होता है हमारा एक सिलेक्टर। ओके, तो ये सक्सेसफुली सिलेक्ट हुआ है या नहीं मुझे कैसे पता चलेगा? तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि grand parent dot style dot, background colour, तो मैं बैकग्राउंड कलर को 555 कर देता हूँ एंड हमारा ग्रैंड पेरेंट का जो बैकग्राउंड कलर है वो सिंपली चेंज हो चुका है। इस तरीके से हम लोगों को पता चलता है कि ये हमारा सक्सेसफुली सिलेक्ट हुआ है। ओके, मैं अगर इसको सिंपली प्रिंट करूँ console dot log grand parent and ये हमें एक पूरा जो एलिमेंट है उसको हम लोगों को दे रहा है कि इसके अंदर जो कुछ भी एट्रीब्यूट है उसके अंदर क्या क्या चीज़ है सब कुछ मुझे ये दे रहा है, ठीक है। मतलब ये किसी एक डीप को सिलेक्ट किया है सक्सेसफुली। ओके, ये हो गया हमारा get element by ID. Okay, तो अभी हम लोग क्या करने वाले हैं कि गेट एलिमेंट बाय आईडी तो हमने देख लिया, अभी हम लोग सिलेक्ट करने वाले हैं यूजिंग क्लास नेम। ओके, तो const grand parent is equal to document dot, document को मैंने ऑलरेडी बोल दिया क्या होता है, उसके अंदर get element by class name. Okay, मैं अगर क्लास नेम हमारा है ग्रैंड पेरेंट, ओके, मैं इसको सिंपली पेस्ट कर देता हूँ। Okay, now grand parent dot style dot background colour, मैं इसको सिंपली कॉपी कर लेता हूँ। ओके, तो अभी आप देख सकते हो कि ये नहीं हो रहा, क्यों? क्योंकि क्लास नेम हमें एक कलेक्शन सेंड करता है, मतलब एक कलेक्शन जो हमारा कंसोल लॉग अगर मैं करूं ग्रैंड पेरेंट, तो ये हमें एक HTML कलेक्शन सेंड कर रहा है। तो इसको करने के लिए इसको हमको सबसे पहले एक एरे के अंदर कन्वर्ट करना होगा। Okay, array form. Okay, now अभी हम लोग क्या करेंगे कि ये हमारा एक एरे के अंदर कन्वर्ट हो चुका है सिंपली, जिसका लेंथ है वन, मतलब एक ही ग्रैंड पेरेंट हमारे पास है। अभी हम लोग क्या करेंगे कि for each grand parent dot for each, for each क्या होता है मैंने ऑलरेडी आपको बोल दिया था पहले।
item okay and मैं इसको कट करके इधर पेस्ट कर देता हूँ। आइटम के अंदर मैं सिंपली ये काम कर देता हूँ एंड ये हमारा सिंपली काम कर रहा है। ओके हमारा ग्रैंड पेरेंट सक्सेसफुली हमने सिलेक्ट कर लिया using get element by class name okay ठीक है, अगर मैं सेम चीज को पेरेंट के ऊपर करूँ, ओके पेरेंट, तो क्या होता है, तो सिंपली पेरेंट को सिलेक्ट कर रहा है। ओके मतलब दो पेरेंट है हमारे पास, तो ये दो पेरेंट को भी सिलेक्ट करके उसका स्टाइल चेंज कर देगा। ठीक है, जो कुछ भी है हमारे पास सेम क्लास नेम में सबको ये चेंज करके देगा। ओके ये होता है हमारा by using class name. Okay and इसको हम लोगों को एक एरे के अंदर कन्वर्ट करना होगा। ओके सिंपल था ये बहुत। ओके इसके बाद हमारा आता है कि query selector. Okay const grandparent is equal to document, document के अंदर से हम लोग सिलेक्ट करने वाले queryselector को यूज करके ना, ये होता है हमारा इंटरेस्टिंग पार्ट। queryselector के अंदर हम लोग जिस तरीके से सीएसएस के अंदर सिलेक्ट करते हैं डॉट एंड हमारा जो हैशटैग, इसकी मदद से हम लोग सीएसएस के अंदर सिलेक्ट करते हैं, तो वैसा ही हम लोगों को सिलेक्ट करना होगा। अगर मैं आईडी को सिलेक्ट करना चाहूँ तो मुझे हैशटैग देना पड़ेगा। Okay and simply grandparent, मैं सिंपली इसको कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी एंड पेस्ट, एंड ये हमारा सिंपली चेंज हो जाएगा। ओके अगर मैं चाहता हूँ कि ये क्लास नेम की मदद से सिलेक्ट करे तो मैं simply dot and class name, तो ये सिंपली काम कर रहा है। ओके ये हो गया हमारा queryselector. ओके हम लोग most of the time queryselector को ही यूज़ करते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट हो जाता है हमारे लिए, क्योंकि हम लोग थ्रू आउट पूरे एप्लीकेशन के अंदर अगर मैं queryselector को ही यूज़ करूँ तो ये बहुत ईजी हो जाता है हम लोगों को समझने के लिए। ठीक है, ओके अभी हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग करेंगे क्या कि ओके ना हमने तो ग्रैंड पेरेंट को सिलेक्ट कर लिया है एंड इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, इसका जो चाइल्ड है, ग्रैंड पेरेंट का चाइल्ड कौन है, पेरेंट। ठीक है, तो हम लोग उसको सिलेक्ट करने वाले हैं। ठीक है, कैसे सिलेक्ट करते हैं हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग करेंगे क्या, कॉन्स्ट, मैं इसको कमेंट आउट कर देता हूँ, const parent is equal to grandparent dot children.
ओके, तो ये हमें एक चिल्ड्रन रिटर्न करेगा। नाउ हमारे पास तो चिल्ड्रन है एक कलेक्शन के अंदर, दो है, तो ये हमें एक कलेक्शन रिटर्न करेगा सिंपली। तो इसको हम लोगों को एरे के अंदर ट्रांसफर करना होगा जिस तरीके से हमने पहले किया था। Okay, array dot form and मैं इसको रैप कर देता हूँ एंड ये हो गया हमारा पेरेंट। ओके, अभी हम लोग क्या करेंगे, फॉर ईच को यूज़ करेंगे जो हमने पहले यूज़ किया था। ओके, इधर होगा हमारा पेरेंट एंड ये हमारा सिंपली काम कर रहा है। ठीक है, इस तरीके से हम लोग ग्रैंड पेरेंट को सिलेक्ट करने के बाद उसका चिल्ड्रन को हम लोग सिलेक्ट कर सकते हैं। ओके, अभी हम लोग क्या करते हैं कि पेरेंट को सिलेक्ट करते हैं। ओके, नाउ इधर चाइल्ड एंड पेरेंट को मैं इधर चेंज करके पेरेंट कर देता हूँ एंड इधर मैं सिंपली पेरेंट के जगह चाइल्ड कर देता हूँ। तो ये मुझे इस तो चाइल्ड को चेंज करके दे रहा है। ठीक है, ऐसा क्यों? मुझे तो चाहिए था जो कुछ भी चाइल्ड है उसको चेंज करके दो, ये तो नहीं हो रहा। तो इसको करने के लिए हम लोगों के पास आता है query selector all, const child is equal to document dot query selector all dot child. Okay, तो ये हमें एक एरे रिटर्न करेगा। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, child dot for each and for each के अंदर मैं सिंपली इसको रन कर देता हूँ। अगर मैं इसको सेव करूँ, सॉरी, तो ये अभी हमारा जो कुछ भी चाइल्ड है, child one, child two, child three and child four, सबको सिलेक्ट करके उसका स्टाइल चेंज हो रहा है। ठीक है, ये होता है हमारा queryselector ऑल। इस तरीके से हम लोग जो कुछ भी है सेम क्लास नेम के अंदर और सेम आईडी के अंदर उसको हम लोग सिलेक्ट करके डायरेक्टली सबको मैनिपुलेट कर सकते हैं। ठीक है, ये होता है हमारा queryselector ऑल। ओके, नाउ अभी मान लीजिए मैंने अभी देख लिया है कैसे हम लोग पेरेंट से चिल्ड्रन में जा सकते हैं। ठीक है, हमने देख लिया कैसे पेरेंट से हम लोग चिल्ड्रन के अंदर जा सकते हैं। अभी हम लोग क्या करेंगे कि चाइल्ड से हम लोग पेरेंट के अंदर जाना चाहते हैं। ओके, आओ चाइल्ड वन से हम लोग पेरेंट वन के अंदर जाना चाहते हैं, तो इसको हम लोग कैसे कर सकते हैं, चलो देखते हैं। कॉन्स्ट child is equal to document dot query select child. Okay, हमने चाइल्ड को सिलेक्ट कर लिया। अगर मैं चाइल्ड डॉट सिंपली स्टाइल को मैं चेंज करूँ तो ये चेंज हो जाएगा। ठीक है, चाइल्ड वन को हमने सिलेक्ट कर लिया। ओके, अभी मैं करना क्या चाहता हूँ कि कॉन्स्ट पेरेंट को सिलेक्ट करना चाहता हूँ, तो parent child dot parent element. Okay, मैंने पेरेंट एलिमेंट को सिलेक्ट कर लिया एंड अभी मैं क्या करता हूँ, इसको चाइल्ड के जगह पेरेंट कर देता हूँ। तो ये हो गया हमारा पेरेंट सिलेक्ट, पेरेंट वन। इस तरीके से हम लोग हायरार्की के अंदर ऊपर जा सकते हैं। हम लोग चाइल्ड की मदद से डाउनवर्ड जा सकते हैं एंड हम लोग पेरेंट एलिमेंट की मदद से ऊपर जा सकते हैं। ओके, ये हो गया हमारा पेरेंट एलिमेंट सिलेक्टर। ओके, हमने अभी अभी देखा है one selector get element by ID, second selector class name, third selector query selector, fourth child, fifth हमारा ऑल एंड सिक्स्थ हमारा पेरेंट एलिमेंट। ओके, अभी हम लोग देखने वाले हैं कैसे हम लोग सिबलिंग को ढूँढने वाले हैं। ओके, कॉन्स्ट सिबलिंग मतलब मैंने चाइल्ड वन को सिलेक्ट किया तो चाइल्ड वन का सिबलिंग कौन होगा, चाइल्ड टू। ओके, ये हम लोग कैसे कर सकते हैं? मैं simply const child one is equal to document dot query selector. Okay, मैं चाइल्ड वन को यूजिंग आईडी सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है, जिससे कॉन्फ्यूजन ना हो। चाइल्ड वन, ओके, मैं चाइल्ड वन को सिलेक्ट करता हूँ, चाइल्ड वन। ओके, ना चाइल्ड वन का sibling const, okay let's see child one select हुआ है या नहीं। तो ये हमारा सक्सेसफुली चाइल्ड वन सिलेक्ट हो चुका है, मतलब ये सही काम कर रहा है। ओके, तो इसके अंदर हम लोग सिबलिंग को ढूँढने वाले हैं। Okay, const sibling is equal to हमारा child one, C H I L D one dot next element sibling. Okay, ये हो गया हमारा एक और selector next element sibling. Okay, अगर मैं इसके अंदर चेंजेस करके सिंपली सिबलिंग को चेंज करना चाहूँ, sibling dot style background colour ये एंड सेव करूँ, तो ये हमारा चाइल्ड टू सिलेक्ट हो रहा है। ओके, तो अगर मैं इसी चीज़ को इधर करना चाहूँ, ओके एंड मैं सिलेक्ट करना चाहता हूँ थ्री को, तो फोर सिलेक्ट हो रहा है क्योंकि हमने इसका सिबलिंग लिया है। ओके, ये हो गया हमारा सिबलिंग सिलेक्टर। ओके, तो हमारा सेवन सिलेक्टर हमारा सिबलिंग सिलेक्टर हो गया सिंपली। ओके, ना हम लोग देखने वाले हैं कैसे सिबलिंग से हम लोग बैक भी आ सकते हैं। मतलब ओके, मैं इसको सबसे पहले करके दिखाता हूँ। मैं इसी चीज़ को पेस्ट करके अनकमेंट, ओके, ये हमारा सिलेक्टर हो गया। एंड सिलेक्टर के अंदर हम लोग सिलेक्ट कर ले सिबलिंग को, मतलब ये हमारा सिलेक्ट होगा चाइल्ड फोर। ओके, मैं सिबलिंग की जगह कुछ नहीं कर रहा, ठीक है। लेट्स सी, मैं सिर्फ और सिर्फ जो सिबलिंग डॉट स्टाइल के अंदर मैं क्या करना चाहता हूँ, चेंजेस। ओके, क्या करता हूँ देखो, dot previous element sibling. Previous element sibling क्या है, तो मैंने अभी सिबलिंग को सिलेक्ट किया, मतलब चाइल्ड फोर। अभी चाइल्ड फोर का मैंने बोला प्रीवियस एलिमेंट सिबलिंग, मतलब चाइल्ड थ्री, मतलब अभी हमने चाइल्ड थ्री को सिलेक्ट किया है। अगर मैं इसको सेव करूं तो चाइल्ड थ्री हमारा सिलेक्ट हो रहा है। ओके, मैंने सिबलिंग के अंदर प्रीवियस एलिमेंट सिबलिंग को कॉल किया, मतलब सिलेक्ट किया, इसीलिए चाइल्ड थ्री सिलेक्ट हो रहा है। तो हमारे पास एक और सिलेक्टर है, वो सिलेक्टर है हमारे पास closest selector. ओके, closest कैसे काम करता है, मैं const child is equal to document dot queryselector dot child, तो ये हमारा चाइल्ड सिलेक्ट होगा चाइल्ड वन। अगर मैं सिंपली इसको प्रिंट करूँ तो चाइल्ड वन ही सिलेक्ट होगा हमारा, तो ये हमारा चाइल्ड वन सिलेक्ट हो रहा है। ओके, नाउ हम लोग चाहते हैं कि इसका closest, ओके मैं इसको करके दिखाता हूँ। सबसे पहले कॉन्स्ट ग्रैंड पेरेंट, मैं closest ग्रैंड पेरेंट को सिलेक्ट करना चाहता हूँ। चाइल्ड डॉट closest हमारे पास एक फंक्शन होता है, उसके अंदर हम लोग पास करेंगे ग्रैंड पेरेंट। ओके, ना हम लोग ग्रैंड पेरेंट को सिंपली चेंज करेंगे स्टाइल, तो इस सिंपली ग्रैंड पेरेंट चेंज हो जा रहा है। कैसे?
अगर मैं एच टी एम एल के अंदर जाऊँ तो सबसे पहले मैंने सिलेक्ट किया ये चाइल्ड वन, ओके। मैंने बोला इसका क्लोजेस्ट ग्रैंड पेरेंट कौन है, वो सिंपली इस हायरार्की से बाहर निकला, बाहर निकल के आया है हमारा पेरेंट वन के अंदर। पेरेंट वन के अंदर बोल रहा है भाई ये क्लास ग्रैंड पेरेंट है, देखा नहीं है, ये तो हमारा पेरेंट है। तो ये क्या किया कि इससे बाहर आया, इससे बाहर आके बोला ये क्या ग्रैंड पेरेंट है, तो इसने देखा हाँ यही है हमारा ग्रैंड पेरेंट। तो इसने तो इसने सिंपली इसको सिलेक्ट किया closest के मदद से। तो closest के मदद से हम लोग इस तरीके से सिलेक्ट कर सकते हैं एंड उसको हमने सिंपली चेंज कर दिया। ओके, ये हो गया हमारा closest फंक्शन सिलेक्टर। ओके, इस तरीके से हम लोग सिलेक्ट कर सकते हैं। ये कुछ सिलेक्टर हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो हम लोग थ्रू आउट हमारे वेब डेव जर्नी के अंदर हम लोग इस सिलेक्टर को यूज़ करने वाले हैं। एंड आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। एंड अगर आप इस वीडियो से कुछ सीख पाए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना एंड वीडियो को लाइक करना एंड शेयर करना मत भूलिए, क्योंकि शेयर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तो बाय बाय।